जय हिंद दोस्तों, आज हम modern history के सेट नंबर थ्री की ओर हैं। इससे पहले हमने सेट वन, सेट टू डाला था, जिसमें हंड्रेड क्वेश्चंस डिस्कस कर चुके हैं। आज हम सेट नंबर थ्री की ओर हैं, जो आपके आने वाले प्रतियोगिता परीक्षा, चाहे वह के का हो या NVS का हो या दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में अगर पीजीटी लेवल का पेपर होता है या कोई भी पेपर हिस्ट्री से क्वेश्चन आता है तो modern history का क्वेश्चन इससे निश्चित रूप से मिलने वाला है। इसलिए इसी उद्देश्य से प्रेरित होते हुए इस क्वेश्चन का चयन किया गया है। प्रश्न संख्या 101 की ओर है, जिसमें भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? इसका सही जवाब होगा विनोबा भावे ने। सही जवाब विनोबा भावे। प्रश्न संख्या 102 की ओर है, भूदान आंदोलन का सर्वप्रथम प्रारंभ किस राज्य में हुआ था? इसका सही जवाब आंध्र प्रदेश होगा, आंध्र प्रदेश में। प्रश्न संख्या 103 की ओर है, भारत में उन्नीस सौ अठारह में प्रथम मजदूर संघ की स्थापना की गई थी बीपी वाडिया के द्वारा। प्रश्न संख्या 104 की ओर है, निम्नलिखित में से किसने अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना की? महात्मा गांधी ने। प्रश्न संख्या 105 की ओर है, भारत ट्रेड यूनियन कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? Lala Lajpat Rai, option number C होगा। प्रश्न संख्या 106 की ओर है, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के 1920 के बम्बई में हुए प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? लाला लाजपत राय ने। कानपुर षड्यंत्र मुकाबला किस आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध था? साम्यवादी आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध था। प्रश्न संख्या 108 की ओर है, 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी का गठन किया गया था एम एन रॉय के द्वारा। प्रश्न संख्या 109 की ओर है, सोमेंद्र नाथ टैगोर द्वारा स्थापित दल का क्या नाम है? क्रांतिकारी साम्यवादी दल, ऑप्शन नंबर बी जो कि सही है। प्रश्न संख्या 110 की ओर है, रॉलेट सत्याग्रह के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? इसका सही जवाब होगा रॉलेट अधिनियम से, सेडिशन कमेटी की सिफारिश पर आधारित था। यह पहला बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। दूसरा, रॉलेट सत्याग्रह में गांधी जी ने होम रूल लीग का उपयोग करने का प्रयास किया था, यह भी सही है। साइमन कमीशन के आगमन के विरुद्ध हुए प्रदर्शन रॉलेट एक्ट सत्याग्रह के साथ साथ हुए थे, सॉरी यह गलत है। प्रश्न संख्या 110 का ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न संख्या 111 की ओर है। प्रश्न संख्या 111, 30 मई 1919 को अपना अलंकरण ऑनर भारत सरकार को लौटाने वाले व्यक्ति थे रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी। प्रश्न संख्या 111 का ऑप्शन डी सही होगा। प्रश्न संख्या 112 की ओर है। प्रश्न संख्या 112, जालियांवाला बाग, जालियांवाला बाग कांड के विरोध में निम्नलिखित में से किस वायसराय के कार्य परिषद से त्याग पत्र दिया था? Sir Shankar Nair, option number C होगा। प्रश्न संख्या 113 क्यों है, निम्न में से किसके द्वारा जालियांवाला बाग कांड के विरोध में सर की उपाधि त्यागी गई थी? अभी बताया मैंने, रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी जो कि सही है। प्रश्न संख्या 114 की ओर है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के काल के संदर्भ में नेहरू रिपोर्ट में निम्नलिखित में से किसकी अनुशंसा की गई थी? इसका सही जवाब होगा भारत के लिए पूर्ण स्वतंत्रता नहीं, यह नहीं था।
दूसरा, अल्पसंख्यकों हेतु आरक्षित स्थानों के लिए संयुक्त निर्वाचन क्षेत्र, यह सही था। दूसरा, तीसरा, संविधान में भारतीयों के लिए मौलिक अधिकारों का प्रावधान, यह भी सही था, यानी ऑप्शन नंबर बी जो कि सही होगा, दो और तीन वाला। प्रश्न संख्या 115 की ओर है। हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। जालियांवाला बाग हत्याकांड ऑप्शन नंबर बी जो कि सही है। प्रश्न संख्या 116 में है, जालियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार जनरल ओ डायर को निम्न में से किसने मार डाला था? उधम सिंह ने मार डाला था, ऑप्शन नंबर सी होगा। प्रश्न संख्या 117 को जालियांवाला बाग नरसंहार पर कांग्रेस जांच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप लिखने का कार्य किसे सौंपा गया था? तो इसका सही जवाब होगा महात्मा गांधी को, ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न संख्या 118 की ओर है। खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता निम्नलिखित में से कौन थे? मौलाना मोहम्मद अली और Shaukat Ali, option number A जो कि सही है। प्रश्न संख्या 119 की ओर है। गांधी जी ने गांधी जी को किसने सावधान किया था कि मुस्लिम धार्मिक नेताओं और उनके अनुयायियों के कट्टरपन को प्रोत्साहित न करें? इसका सही जवाब होगा Mohammad Ali Jinnah, option number D होगा। प्रश्न संख्या 120 की ओर है। कांग्रेस ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया मुख्यतः मुख्यतः खलीफा की पुनः स्थापना, यानी खलीफा का पद जो है थोड़ा सा कम पावरफुल होगा, तो इसलिए उन्हें पुनः स्थापित करने के लिए ऑप्शन एक सही है। दूसरा, खलीफा को हटाने के लिए नहीं, यह गलत दे रखा है। मुसलमानों की सहानुभूति प्राप्त करने के लिए बिल्कुल सही, यानी वो चाहते थे कि सब लोग यूनाइट हो जाएं, इसलिए ऑप्शन तीन भी सही है इसका। कांग्रेस में जिन्ना को हाशिए पर लाने के लिए कार्य किया, ये गलत है, इस तरह से उसका ऑप्शन एक और तीन सही होगा, ऑप्शन नंबर ए जो कि सही है। प्रश्न संख्या 121 की ओर है। निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता ने, ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन नहीं किया था? मदन मोहन मालवीय ने खिलाफत का समर्थन नहीं किया था। प्रश्न संख्या 122 की ओर है। निम्नलिखित में से किस वर्ष बंगाल में मिदनापुर जिले में जातीय सरकार की स्थापना हुई थी? 1942 में, 1942 ऑप्शन नंबर डी जो कि सही है। प्रश्न संख्या 123 की ओर है। निम्नलिखित में से किसने 1920 में नागपुर में के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में असहयोग के प्रस्ताव को प्रस्तावित किया था? सी आर दास, चितरंजन दास ने चितरंजन दास ने इसको प्रस्तावित किया था, ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न संख्या 124 की ओर है। निम्नलिखित में से किस केस की समस्त संसार में चर्चा हुई और अभियुक्तों के समर्थन में Albert Einstein, H G Wells, Harold Laski और रूजवेल्ट ने सहानुभूतिपूर्ण टिप्पणियां की थी? इसका सही जवाब होगा मेरठ षड्यंत्र के बारे में, यानी मेरठ षड्यंत्र मुकदमा पर सभी का सहानुभूति प्राप्त हुआ था, ऑप्शन नंबर तीन सही होगा। प्रश्न संख्या 125 की ओर है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असहयोग आंदोलन के संबंध में सही नहीं है? देखिए, इस तरह के प्रश्न हमेशा उलझा देते हैं, इसलिए ध्यान से बार ऑप्शन पढ़िएगा। कहते हैं कौन सा असहयोग आंदोलन के संबंध में सही नहीं है? इस आंदोलन की अवधि 1920 से 1922 तक थी, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि 1922 में 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा हत्याकांड के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था, जिसमें 22 पुलिसकर्मी को जिंदा जला दिया गया था और गांधी जी का सिद्धांत सत्य और अहिंसा पर टिका हुआ था। तो उन्होंने बोला कि सबसे पहले हमें वॉलंटियर को ट्रेन करने की आवश्यकता है, इसलिए उन्होंने वापस कर लिया था। असहयोग आंदोलन वापस इसलिए हुआ था। दूसरा ऑप्शन, यह एक वर्ष के भीतर स्वराज की प्राप्ति का इसका लक्ष्य था, यह भी सही है। और इसमें बहिष्कार की योजना थी, यह भी सही था। एम ए जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना ने इस आंदोलन का समर्थन किया था, यह गलत है। और इसमें पूछा गया था कौन सा कथन सही नहीं है, तो ऑप्शन डी जो कि सही नहीं है। प्रश्न संख्या 126 की ओर है। ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को जो उपाधि दी थी उसे उन्होंने असहयोग आंदोलन में वापस कर दिया, वह थी कैसर ए हिंद। याद रखिए, महात्मा गांधी को कैसर हिंद की उपाधि दी गई थी, यह भी याद रखना है, और उन्होंने वापस इसे कर दिया था। प्रश्न संख्या 127 की ओर है। निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन को समर्थन दिया परंतु इसके परिणाम नहीं देख सके? बाल गंगाधर तिलक उसके सहयोग तो किया था लेकिन उन्होंने इसके परिणाम नहीं देख पाए। ऑप्शन ए जो कि सही है। प्रश्न संख्या 128 की ओर है। किस क्षेत्र में राहुल सांकृत्यायन 1920 के असहयोग आंदोलन में सक्रिय थे? प्रश्न संख्या 128 का सही जवाब एक बार ऑप्शन जरा देख लेते हैं। 128, हाँ, इसका सही जवाब होगा छपरा, ऑप्शन नंबर ए होगा सही। प्रश्न संख्या 129 की ओर है। निम्नलिखित में से कौन चौरी चौरा कांड की वास्तविक तिथि थी? तो 5 फरवरी 1922, अभी हमने बताया भी था, 5 फरवरी 1922, ऑप्शन ए जो कि सही है। प्रश्न संख्या 130 की ओर है। चौरी चौरा किस जनपद में स्थित है? चौरी चौरा गोरखपुर उत्तर प्रदेश में स्थित है, ऑप्शन नंबर बी जो कि सही है। प्रश्न संख्या 131 की ओर है। किस घटना के कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस किया था? चौरी चौरा कांड के कारण, ऑप्शन नंबर बी जो कि सही है। प्रश्न संख्या 132 की ओर है। किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताई थी? यह चौरी चौरा। देखिए, प्रश्न पूछने का तरीका किस तरह से अलग अलग हो सकता है, इन प्रश्नों को देख के आप महसूस कर भी रहे होंगे। ये अनेक बार अलग अलग प्रतियोगिता परीक्षा में पूछी गई है, ध्यान रखिएगा इस तरह के प्रश्नों का। प्रश्न संख्या 133 की ओर है। असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों के लिए जलाए जाने पर आ, किसने महात्मा गांधी को लिखा था? यह निष्ठुर बर्बादी है, यह रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था, ऑप्शन नंबर बी जो कि सही है। प्रश्न संख्या 134 की ओर है। आपको बताना है कि निम्नलिखित संस्थाओं में से कौन असहयोग आंदोलन 1920 से 22 के दौरान स्थापित की गई थी। अब बताना है कि यह संस्था कौन 1920 से 1922 के बीच में स्थापित की गई थी। इसका सही जवाब होगा काशी विद्यापीठ, गुजरात विद्यापीठ और जामिया मिलिया उस्मानिया। काशी हिंदू विश्वविद्यालय स्थापित नहीं किया गया था। प्रश्न संख्या 135 की ओर है। स्वतंत्रता पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया था? मोहम्मद अली जिन्ना ने समर्थन किया था, ऑप्शन नंबर ए जो कि सही है। प्रश्न संख्या 136 की ओर है। निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज की मांग की थी? सर तेज बहादुर सप्रू और जय जयकर ने। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न संख्या 136 का ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न संख्या 137 की ओर है। स्वराज पार्टी की संस्थापित को स्थापित किया गया था। स्वराज पार्टी की स्थापना मोती मोतीलाल नेहरू और सी आर दास यानी चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू के द्वारा स्थापित किया गया था। प्रश्न संख्या 138 की ओर है। गोपाल कृष्ण गोखले ने किस वर्ष में भारत सेवक मंडल सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की थी? 1905 में। ऑप्शन नंबर डी जो कि सही है। प्रश्न संख्या एक सौ उनतालीस की ओर है। मोतीलाल नेहरू और सी आर दास द्वारा उन्नीस सौ तेईस में गठित पार्टी का नाम क्या था? गठित पार्टी का नाम स्वराज पार्टी था। ऑप्शन नंबर सी होगा। प्रश्न संख्या 140 की ओर है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित घटनाओं को सही कालक्रम के अनुसार निर्दिष्ट कीजिए। सबसे पहले चंपारण सत्याग्रह होगा 1917 में, उसके बाद अहमदाबाद मिल 1918 में, खेड़ा सत्याग्रह भी 1918 में ही हुआ था और उसके बाद रोलेट एक्ट के विरुद्ध सत्याग्रह हुआ था, यानी 2431, इस ऑप्शन नंबर ए जो कि सही है। प्रश्न संख्या 141 की ओर है। निम्नलिखित में से किन लोगों ने 16 दिसंबर 1922 को इंडिपेंडेंट पार्टी बनाने का निर्णय लिया था? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। इसका सही जवाब होगा मदन मोहन मालवीय और मोतीलाल नेहरू ने इंडिपेंडेंट पार्टी बनाने का निर्णय लिया था। ऑप्शन नंबर बी जो कि सही है। प्रश्न संख्या 142 की ओर है। साइमन कमीशन के आने के विरुद्ध भारतीय जन आंदोलन क्यों हुआ था? चूंकि इसमें कोई भारतीय सदस्य नहीं था, उसे व्हाइट कमीशन के नाम से भी जाना गया था, 1928 में आया था। भारतीयों ने साइमन कमीशन का बहिष्कार क्यों किया था? चूंकि इसमें कोई सदस्य भारतीय नहीं था, इसके एक भी सदस्य भारतीय नहीं थे, इसलिए ऐसा मानना था कि अगर भारतीय मेंबर हैं ही नहीं तो भारत के फेवर में निर्णय नहीं लिया जा सकता है। प्रश्न संख्या 144 की ओर है। नीचे दिए गए दो वक्तव्य हैं, उनमें एक कथन है और एक कारण है। अब देखिए, कांग्रेस ने साइमन कमीशन, साइमन आयोग का बहिष्कार किया था, कथन है, और इसका कारण बताया गया साइमन आयोग में एक भी सदस्य भारतीय नहीं था। इसका मतलब यह सही कारण है, इसलिए इसका ऑप्शन एक सही होगा। ए और आर दोनों सही है और आर एक सही व्याख्या करता है, ऑप्शन ए जो कि सही है। प्रश्न संख्या 145 की ओर है। साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? इसमें सही जवाब ऑप्शन एक ही है। इनमें प्रांतों में द्वैत शासन को उत्तरदायी सरकार द्वारा प्रतिस्थापित करने की संस्तुति की गई थी। ऑप्शन नंबर ए जो कि सही है। इस तरह से कुल 145 प्रश्न आने हमने तीन सेट के माध्यम से आपके समक्ष प्रस्तुत किया है। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आया भी गया होगा और आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी साबित होगा। धन्यवाद। समय रहते इसको देखते रहें।